आपके ही अपने यूटूब चैनल चोपड़ा एजूकेशन में मैं हरसाई चोपड़ा आपका हारदिक स्वागत करता हूँ AFMC यानि Armored Forces Medical College पुरे आपने नाम जरूर सुना होगा टोप होने के बावजूद भी कम मार्स पर इसमें सेलेक्शन हो जाता है यानि कि इसमें अपना एक screening test होता है उस screening test में need के markers जुड़ते हैं और need के markers जुड़ने के बाद मी जो merit निकलती है उससे इसमें selection होता है तो यह टोप Medical College होने के बावजूद भी कम markers वारे candidate का selection हो जाता है इसमें तो इसमें selection procedure क्या है इसमें तीन दिन का जो screening टेस्ट होता है उसमें क्या होता है कैसे कैसे selection होगा इसके बारे में इस वीडियो में हम सर्चा करेंगे यही एक मातर ऐसा medical college है जो आपको medical study के दोरान जो mbbs के दोरान साधे चार साल का आप mbbs करोगे उसके दोरान आपक के बाद में आपको medical officer की जोग दी जाएगी यानि कि आपका जो भविसे है उजवल ही उजवल है जब आप mbbs करने के बाद mo की duty जोइन करेंगे उसके बाद में आपको गाड़ी बंगलो सारी सोहरत यहां पर मिलती है और आपको देश की सेवा करने का मोका मिलता है आर्मी क की dress पहने का आपको इसमें मोका मिलता है तो इसमें जो seat 150 seats नहीं को हैं कि आरमी के जो वार्ड़ से वही इसमें अपलाई कर सकते कोई MBBS में इसमें आर्मी वार्स का कोटर नहीं है तो टोटल 150 सीट से बॉइस के लिए 115 सीट से गर्ल्स के लिए 30 सीट से और 5 सीट इसमें जो इसके पांस सीटे रखी गई है जो फ्रेडली कंट्रीज है लो को लोगरेशन प्रोग्राम के अंडर यह पांस सीटे इसमें रखी गई है 21 में जो इसकी कटोप थी वह 609 वोईस कंडिडेट के लिए थी और गल्स कंडिडेट के लिए 627 कटोप रही थी अब की बार इसकी बात करें कि कितनी कटोप रह सकते हैं तो 600 कटोप इसमें बोईस कंडिडेट के लिए रह सकते हैं और 620 इसमें गल्स कंडिडेट के लिए इस साल के लिए कटोप मार्क्स रह सकते हैं AFMC के लिए तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि अगर आप काउंसलिंग के बारे में पुरा प्रोसेस जानना चाहते हैं इंक्लूडिंग AFMC तो आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं ओल इंडिया कोटा, स्टेट, वेटनरी, आयू सभी के बारे में बुक है से या वेबसाइट www.sopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर चोपरा एजुकेशन टेलिग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं जैसे ही डाउनलोड करेंगे मैं आप से संपरक कर लूँगा आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं तो आईए अब मैं आपको MCC से रेजिस्टेशन करने से लेकर के लास्ट आपको एडमिसल तक का पूरा प्रोसेस समझा देता हूँ कि कैसे कैसे आपने इसमें AFMC में एडमिसल लते हैं सबसे पहले आपको AFMC के लिए रेजिस्टेशन करना है MCC की साइट पर AFMC के लिए रेजिस्टेशन MCC की वेब साइट पर सबसे पहले आपको रेजिस्टेशन करना है वहाँ पर रेजिस्टेशन करने के लिए आपको सेक्यूर्टी डिपोजिट करनी होगी इसके साथ में रेजिस्टेशन फीच डिपोजिट करनी होगी जो All India Kota के लिए भी होती है और AFMC के लिए भी होती है तो आपको अगर आप जनल कैटेगरी से हैं तो 11,000 रुपीज पे करना होगा अगर आप OBCS, CST कैटेगरी से हैं तो 5,500 रुपीज पे करना होगा प्लस सेक्रिटी अमूंट जो आपके All India Kota में भी काम आएगा और AFMC के रेजिस्टेशन में भी काम आएगा कि आल इंडिया का जब रजल्ट निकलने वाला होता है उसका एक दो दिन बाकी होता है या फिर रजल्ट निकल चुका होता है उसके नियरवाई एफमसी की वेब साइट पर आपको एक PDF में लिस्ट मिलेगी इस्क्रीनिंग टेस्ट के लिए उस लिस्ट में आपने अपना ना 18 थी, 19 थी और गल्स कंडिडेट के लिए 637 कट ओप रही थी यानि कि इससे उपर वाले सभी कंडिडेट इसमें इलीजिबल थी मैं यहाँ पर आपको एक बतातूं जो S.A.S.T. की कट ओफ है वो भी सहमी है इसमें S.A.S.T. के अलग से कोई कट ओफ नहीं होती है जो पायो जो मेरिट है वो थोड़ी डाउन जाती है 10 सीट उसकी रिजर्वों होती है तो यह कट ओफ है आपकी वहां मिलेगी आपको उस लिस्ट में मिलेगी और उस लिस्ट में डेट वाइस प्रोग्राम दिया होगा डेट वाइस का मतलब है कि आपका कौन सी डेट को यह स्क्रीनि होता है या आ चुका होता है इसी के नियर बाइएन लिस्ट पपलिस होती है AFMC की वेब साइट पर तो आपको यह लिस्ट चेक करते रहना है वैसे मैं भी इसका वीडियो बना देता हूं कि AFMC की स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए लिस्ट पपलिस हो चुकी है आप अपना नाम उसमें चेक कर लें और A.F.M.C. पूरे पहुच जाएं तो उसमें सारा सब कुछ दिया होता है तो अगर उस लिस्ट में आपका नाम है वो कटोप से उपर आपके माक्स है और उसमें आपका नाम है तो उससे डेट को जो उसमें डेट मेंशन होती है कि इस डेट को आपको इस आपका उस लिस्ट में नाम है आपको क्या-क्या लेकर जाना है तो लेकर जाने के लिए आपके पास सबसे पहले अपने ओरीजनल डोकुमेंट्स होंगे आलांकि उसमें भी उस लिस्ट में भी लिखा हुआ आएगा कि आपको क्या-क्या ओरीजनल डोकुमेंट्स लेके जा होगा इसके बाद अगर आप आपके पास कोई NCC का या फिर कोई sports का या फिर और कोई किसी activities का आपके पास certificate है तो वो certificate आपको जरूर लेकर जाना है क्योंकि interview में ये देखा जाता है कि आपने आप वहाँ qualify सारा सब कुछ करके अच्छे मार्ण से तब तो आप जाते ही हैं इसके अलावा आप क्या कर रहें क्या रूची है आपकी कौन सक मतलब sports में है या फिर उसके अलावा क्या है तो यह सारा interview में देखा जाता है तो यह चीजें आपको लेकर जानी है वहाँ पर तो यह documents आपको लेकर जाने है डोकुमेंट्स में यह सारे आगए फिर आपका नीट का रजल्ट लेकर जाना है और आपका admit card भी लेकर जाना है इसके बाद में 16 आपके passport size के size के photo होने चीए वह 16 photo लेके जाना है आपका ID proof लेकर जाना है आपका ID proof लेकर जाना है तो आपके parents आपके साथ में जाएंगे तो आप तीन दिन वहाँ रुकणे का सामाल लेकर जाएं तो अपने मौसम के इसाब से वहाँ देखे कि पूरे में क्या वहाँ वेदर रहेगा क्या हमें शोल लेके जानी है कंबल लेके जानी है क्या वहाँ से arrange करना है तो यह इस परकार का आप arrangement करके चले यहाँ से तीन दिन रुकने का वहां का arrangement आप घर से ही लेकर चले अब आपको जिस दिन आपका screening test है उस दिन आपको सुबह साथ बजे 7 o'clock morning आपको वहां पहुंचना है campus के गैट पर पुरे railway station के साथ ही campus है तो वहां आपको कोई problem नहीं होगी तो वहां आपको पहुंचना है पहुंचने के बाद में गैट पर वो आपसे initially थोड़ा सा checking करेंगे कि हाँ आपका नाम इस list में है तो आप फिर गैट में इसरा है medical यह तीनों ही चीज बड़े important है यह तीन ही चीज पर इन तीनों पर ही आपका selection होता है इन तीनों के बारे में मैं आपको अलग-अलग बताऊंगा तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सबसे पहले जाके आपको करना क्या है तो जैसे ही आप गैट में इंटर करते हैं FMC गैट में इंटर करते हैं parents आपके साथ में होते हैं तो parents पे刃ंट्स को इक तरह बैठा दिया जाता है, बाकि जो students हैं, उसमें girls candidate का अलग group बनाया जाता है, और boys candidate का अलग group बनाया जाता है, वहाँ पर आपको एक role number दिया जाएगा, जैसे कि army वगरा में recruitment होता है, वहाँ एक chest number दे दिया जाता है, उसी प्रकार आपको वहाँ पर एक role number अलोड किया जा है कि आपके documents के लिए, medical के लिए, test के लिए कोई problem नहीं हो, आपके role number से वहाँ आपको बुलाया जाए, आपके group से वहाँ बुलाया जाए, रोल number से बुलाया जाए, तो इस group ने इसलिए बांटा जाता है कि एक ब्यवस्ता बढ़ी रहे, कोई किसी प्रकार की problem ना हो, अब documents check होने के बाद में, आपका एक थोड़ा सा medical होगा, initially तोर पर, medical होगा, कि आप कोई दिकत तो नहीं है medical में, तो थोड़ा सा आपका medical होगा वहाँ पर, ये सारा होने के बाद में, इसके बाद में आपका test होगा, जो टोले test है, वो test होगा, इसमें ये 80 marks का test होता है, 80 marks का test ह होता है इसका मैं प्रोसीजर पहले बता चुका हूँ कि इसमें क्या-क्या होता है तो इसके लिए आप अभी से तैयारी कर सकते हैं आप एक इसके लिए तोले टेस्ट होगा इन दोनों को टोटल करके 800 कर लिया जाएगा अब जो टोले टेस्ट के अंदर आपके उप्तेन मार्ग से और नीट के अंदर उप्तेन मार्ग से उन दोनों का टोटल करके फिर उसको 200 से डिवाइट किया जाएगा तो 200 का आपका ये पेपर आ जाएगा इ आपके Optane Marks रहेंगे, अब इसमें ये तो हो गया तोली टेस्ट, आप इसमें कितना गैन करते हैं, तो फर्स्ट वाड़े दिन आपका यही होता है, अब ये तोले टेस्ट है, वो CBT होता है, यानि कि कम्पिटर बेस्ट टेस्ट होता है, और ये टेस्ट होने के बाद में, फर्स्ट डे की कारवाई है, यानि कि पहले दिन आपको इतना करना पड़ेगा, ये सुबह साथ बजे से लेके सामको छे बजे तक कम्पिलीट होता है, तो आप इसमें दिन में अपना जो अरेंजमेंट है, जैसे आप अपने वाटर बोटन साथ रखे, लंच साथ लेकर ज जाना है, तो ये आपका काम हो गया, फर्स्ट डे का काम होने के बाद, अगर आपके परेंट्स वहाँ Campus में रुखना चाहिए, तो परेंट्स रुख सकते हैं, इस्टूडेंट को रुखनी नहीं दिया जाता है, इस्टूडेंट अपने अरेंजमेंट पर बाहर होटल में तो parents भी आपके साथ hotel में रुखना चाहिए तो रुख सकते हैं, otherwise अगर आप hotel में रुखना चाहिए या parents campus में रुखना चाहिए तो वो रुख सकते हैं, तो ये अपना आप arrangement कर लें, वहाँ आप से चूट जाने के बाद में, first day का काम complete हो जाता है, और वहाँ आप रुख जा है, मैं आप आगे बताऊंगा कि वह interview man क्यों होता है, अब interview ये होता है, वह 50 marks का होता है, interview 50 marks का होता है, तो total marks कितनी हो गए आपके, total maximum marks हो गए, आपके 250, और जो आपने meet में लिये हैं marks और टोलेर में जो marks लिये हैं, उनका total करके 4 से divide किया, वह obtain marks, plus आपके जो interview के obtain marks हैं, तो ये जो 50 marks से interview के, ये बहुत ही important है, अब ये important क्यों है, ये मैं इसलिए बता देता हूँ, माल लो कोई student है, माल लो example के तोर पर मैं आपको बता रहा हूँ, कोई student है, और इस बार जो cut up रह रही है, वो 600, माल लो किसी student के 630 marks हैं, एक student के, एक student के 630 marks हैं, और एक student के 680 marks है ये हम example के तोर पर माल लेते हैं, एक student के 630 हैं, एक student के 680 marks है, अब जो ये तोले test हुआ था, इस test में माल लो दोनु student ने 70 marks गयन किये हैं, दोनु student ने 70 marks गयन किये हैं, तो ये हो गया, 700 marks हो गये इस student के, और इस student के 750 marks हो गये, तो इस में ज्यादा किसके हैं, 680 वाले marks, candidate के marks ज्यादा हैं अब इनको दोनों को 4 से divide किया जाएगा जब 4 से divide किया जाएगा तो वह इसलिए जरूरी है इसी student के marks ज्यादा आएंगे तो जरूरी नहीं है कि इसके अभी marks ज्यादा रहे तो इसका selection हो अब माल लो इन 50 marks में इन में से इस student के interview में marks कम आते हैं और इस student के interview में marks ज्यादा आते हैं तो इसका selection हो जाएगा इसका selection नहीं होगा तो इस लिए ये interview बहुत ही जरूरी है अब इस interview में क्या-क्या सवाल पुछे जाते हैं अब इस interview में जो स्वाल पुछे जाते हैं वो नॉर्मली स्वाल पुछे जाते हैं अच्छा एक चीज मैं आपको और बता दू इस से पहले इस इंट्रिव्यू से पहले टोलेर टेस्ट के बाद एक पीएटी टेस्ट होता है जिसके मार्क्स नहीं जुड़ते हैं वो सिरफ पे क्वालिफाइन के लिए पूछता है क्वालिफाइन का म Iniio साइक़लोजिकल असेस्मेंट होता है इसे प्रकार के क्यूसन पूछे जाते हैं क्या माइन्ड पूछते हैं यही रखे जाती है और ये जो P.A.T. टेस्ट है ये जुड़ा हुआ होता है इंटर्वियू से यानि के आप इनमें क्या जवाब दे रहे हैं इस P.A.T. टेस्ट में उसी प्रकार से उसी के related कि उसना आपके interview में पुछे जाते हैं, अब interview में ये सिरफ qualifying के लिए होता है, ये मैं आपको बता तो कहूं, इसके marks जुड़ते नहीं है, अब interview की बात करें, interview में क्या-क्या पुछा जाता है, तो interview में आपका कोई वहाँ knowledge नहीं देखा जाता, interview में एक चीज देखी नहीं है उसमें, यानि कि आपके knowledge के लिए कोई नहीं पुछा जाता, कितना mind आपकी सोच क्या है, तो इस परकार से interview के लिए क्यूशन पुछे जाते हैं, तो interview में जो क्यूशन पुछे जाते हैं, जैसे आपके area के क्यूशन पुछे जाएंगे, अच्छे एक सीज मैं आपको और बता दूँ, जैसे ही आप गैट में सुभई इंटर करेंगे साड़े साथ बजे, उसके बाद में जब आपका group से divide किया जाएगा, उस group से divide करने के बाद आपका एक simply सी form दिया जाएगा, उसमें आपकी detail बरनी है, आप के पिता जी क्या काम करते हैं, नाम क्या है, आपके need के marks कितने हैं, मदर क्या करती हैं, क्या आपका income का source क्या है, तो इस परकार के question आपने उसमें लिकने हैं, उसका जबाब देना है, तो वही interview में उनके पास में ये record चला जाता है, तो interview में उससे related भी वो पूछते हैं, उसका pro stack भी करते हैं, तो इसमें आप से ये पूछा जाएगा, आप रेने वाले कहां के हैं, आप वह अगर आप simple see question का answer देंगे, तो वो ज्यादा impressed होते हैं, interview में पांच officer का एक board होता है, उसमें अलग-अलग navy के officer होते हैं, army के होते हैं, और air force के officer होते हैं, तो वो board के सामने आपको वहाँ पर in questions के reply देने हैं, questions normal होते हैं, दिमाज से आपने जवाब देना है, दूसरा, आप आप से ये पुछा दता है कि FMC में क्यों आना चाते हैं, तो आप उसका अलग-अलग type से, मतलब अलग ही reply देंगे, तो बेट रहेगा, ये मैं आपको बता चुका हूँ, इसके बाद में आपको ये भी knowledge होना चीए, कि आपके जो area में, army, air force, navy, जो भी है, वो कितना उसका area area है, कौन सा है, क्या base है, तो इस परकार का आपको थोड़ा सा knowledge होना चीए, आपकी नजदी के airbase कौन सा है, तो इस परकार का थोड़ा सा आपको knowledge होना चीए, तो ये PAT test के बारे में भी वो बुक में मिल जाएगा, interview के लिए भी थोड़ा-थोड़ा वो बुक में देते हैं कि कैसे कैसे interview में क्या क्यों सर्थ पूछे जाते हैं, तो ये होता है interview, तो ये first day का पूरा का पूरा आपको मैंने program बता दिया है, कि ये होता है इसमें, आप इसकी तैयारी पहले ही करके रख लें, अब जब first day खतम हो जाता है, यानि कि पूरी events खतम हो जाती है, उसके जाएंगे आप, initially तो medical आपका हो चुका है, लेकिन दूसरे दिन पूरे दिन medical होगा, ये medical आपके लिए एहम है, इस medical में क्या क्या होगा, इसमें आपके पूरे सरीर की जाँच होगी, और वो अलग-अलग department में होगी, जैसे कि आपको पहले उक्तॉलमोलोजी में लेके जा वहाँ पर, इसके बाद में आपका hearing के लिए instrument लगा के फिर ये देखेंगे कि कितना आपको सुनाई दे रहा है, कौन से word सुनाई दे रहे हैं, इसके बाद में ENT में आपको लेकर जाया जाएगा, वहाँ पर ये पूरा आपका जो आपके कान वगरा है, या पहले ही clean करके जाएं, कोई उसमें problem ना हो, तो इस परकार से वहाँ पूरे दिन ही अलग-अलग department में जैसे पीडिया में ले जाते हैं, या फिर medicine में ले जाते हैं, वहाँ आपका wait करते हैं, height check करते हैं, BP check करते हैं, तो इस परकार का पूरे दिन ये medical होता है, ये medical बड़ा ही सक्त होता है इसमें हरे एक चीज देखी जाती है, तो medical में आप FMC में जाने से पहले अपने कान, दात बगरा, ये सारे अच्छी तरह से साफ करके जाएं, तो वहाँ इतनी ज्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी, तो ये पूरे दिन का program है, अलग-अलग department में आपको ले जाये जाएगा, और अलग-अलग department में आपका medical होगा पूरे दिन, अब medical होने के बाद में, ये second day का हो गया काम, साम को 6 बजे, वाकस आप अपने रहने के जगे जो आप hotel में ठहरे हैं, या कहीं भी ठहरे हुए हैं, वहाँ आ जाएंगे, तीसरे दिन सुबह आपको फिर जाना है वहाँ पर और वह तीसरे दिन का इंतजार होता है हर एक student को, वहाँ आपके सबसे पहले तो medical का result सुनाया जाएगा कि आप medical fit हैं या unfit हैं, तो अगर आप medical fit हैं, तो आगे की कारवाई आप proceed कर सकते हैं, अगर आप medical unfit हैं, तो वहाँ आपको बता दिया जाएगा कि कौन से, किस दीज किया है, तो वो फिर उनका solution करके दूसरे दिन, दूसरे board के जो higher board होता है, उसके समेक्स वो present होते हैं, वहाँ फिर उनका फिर medical होता है, वो पास होते हैं, तो उस अपील को माल लिया जाता है, और medical fit कर दिया जाता है, तो इस प्रकार से आप medical के लिए appeal भी कर सकते हैं, तो अगर medical fit हैं, तो आप wait करें आपके आगे result का, तो उसके कुछ देर बाद या afternoon में आपको पुरा merit का result भी बता दिया जाएगा, कि आपका result क्या हुआ है, उसमें आपको दो परकार की list, एक तो selected candidate होते हैं, जिनका already मतलब जितने seatे हैं, जैसे boys के लिए 115 seat हैं, गल्स के लिए 30 seat से, 5 seat इसमें sponsor के लिए हैं, तो ये इनमें सारे, जितनी सारे candidate होते हैं, उनके लिए list होती है, selection list होती है, और एक waiting list होती है, वो भी publish कर दी जाती है, waiting list का मतलब यह है कि अगर इनमें से कोई student admission नहीं लेना चाहता है, selection हो गया, उसका कहीं दूसरी जगे लेना चाहता है, तो वो अगर seat सोडता है, तो उसमें waiting list वाले candidate का number आ सकता है, इसमें तो दो परकार की list जारी की जाती है, ये AFMC की website पर भी list डाल दी जाते हैं, तो आप वहां से भी check कर सकते हैं, तो इस परकार से 3 दिन का आपका पूरा selection program हो गया, AFMC का, यहीं आपको पता लग जाएगा, आपका AFMC में selection हुआ है, या नहीं हुआ है, अगर नहीं हुआ है, तो आप आल इंडिया कोटा की counselling proceed कर सकते हैं, आपको इस्टेट की counselling देख सकते हैं, अगर आपका वहां हो गया है, तो आप वहां join कर सकते हैं, इसके बाद में, जिन candidate का selection हो गया है, साथ दिन तक, अगर join कर लेते हैं, साथ दिन के अंदर-अंदर seat नहीं छोडते हैं, साथ दिन बाद seat छोड़ना चाते हैं, साथ दिन के अंदर सोड़ सकते हैं, कोई किसी परकार का bond नहीं है, साथ दिन के बाद अगर seat छोड़ना चाते हैं, तो इस बार 65,000, 65,000,000 का bond है, तो आपको bond pay करना तो इस बार 65 लाग्स इसको रखा गया है तो वो सारा सब कुछ आप एक बार देख ले तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस मैंने AFMC का बता दिया है ये प्रोसेस एक्षुल में आपको कहीं नहीं मिलेगा ये सिरफ चोपडा एजुकेशन यूटूब चैनल पर मिलेगा जाते-जाते आपको फिर एक बात बता देता हूँ कि अगर आप आप काउंसलिंग के बारे में और कुछ सभी के बारे में एमस बगरा आल इंडिया कोटा स्टेट के बारे में जानकारी चाते हैं तो हमारी बुक जरूर लीजिएगा वो बुक मैंने एक-एक वर्ड में उस बुक एक-एक वर्ड में सचाई है स्टेट काउंसलिंग अथोर्टी की वेब साइट से सारा डाटा लिया गया है आप नेट बगरा पर चेक करेंगे आपको कहीं सही इंफोर्मेशन नहीं मिलेगी लेकिन मेरी बुक में आपको बिल्कुल राइट इंफोर्मेशन मिलेगी तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लेता हूँ विदा जैहन